भूत भविष्य वर्तमान तीनों काल का साक्षी हूँ। इन दस सालों में कहीं भी दंगे के नाम पर किसी भी हिंदू मुसलमान के खून की एक बूंद भी जमीन पर नहीं गिरी।
अब तो मलप्पुरम में टिकट भी दे दिया मुसलमान को।
आपने बहुत अच्छा मुद्दा छेड़ा। अयोध्या में जितनी भी घटनाएं घटी मेरी आंखों के सामने घटी। गोली चली मेरी आंखों के सामने चली। कोठारी बंधुओं की हत्या हुई मेरे सामने हुई। लाश को उठा करके चार धाम मंदिर में लेके आया, सरयू से लाशें मैंने निकाली। वो सारी स्थिति को मैंने देखा।
राहुल गांधी
भ्रमित व्यक्ति है,
असदुद्दीन ओवैसी
पागल व्यक्ति है,
उन्नाव अब रेप सिटी बन चुका है, क्या महिलाएं यहाँ पे सुरक्षित हैं? ये हेडलाइंस हम लोग लगातार देखते आ रहे थे।
जिसके द्वारा उन्नाव को बदनाम करने का काम किया गया।
अ, जब चाय वाला आया तो इतना बदलाव हो गया, अगर गाय वाला आया तो क्या बदलाव हो?
पूरे देश में गजब का माहौल है, मोदी मोदी हो रहा है, जय श्री राम है।
ವೀಕ್ಷಕರೇ, ನೀವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ Hello Hindu. ಇವತ್ತು ಉನ್ನಾವಿಗೆ ನಾವು ಬಂದಿದ್ದೀವಿ. ಉನ್ನಾವ್ ಲೋಕಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಕಾವು ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟೆ ಜೋರಾಗಿದೆ. ಆಮ್, ಈಗಾಗಲೇ ನನ್ನ ಬೆನ್ನ ಹಿಂದೆ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ, ಸಾಕಷ್ಟು ಜನ ಸಂಸದರ ಕಚೇರಿಯಲ್ಲಿ ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಬೆಳ್ಳಂ ಬೆಳಗ್ಗೆ ಜನ ಸಂಸದರನ್ನ ಭೇಟಿ ಮಾಡೋದಕ್ಕೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಬರ್ತಾರೆ, ಆ, ತಮ್ಮ ಅಹವಾಲುಗಳನ್ನ ತರ್ತಾರೆ. ಸಾಕ್ಷಿ ಮಹಾರಾಜ್ ಅವರು ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಜಾಯಿನ್ ಆಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಸೊ ಬನ್ನಿ ಮಾತಾಡಿಸೋಣ. ಆ, ಸಂತರು ಸರ್ ನಮಸ್ಕಾರ, कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक हूँ, नमस्कार। कैसे हैं?
मैं एकदम बढ़िया। समझ में आई मेरी भाषा?
नहीं, मैं आपकी भाषा नहीं समझ पा रहा हूँ।
मैं कन्नड़ा में बोल रहा था।
जी जी जी
जी सर, कैसे चल रहा है क्षेत्र में काम?
बहुत बहुत सुंदर, अति सुंदर चल रहा है। केवल मेरे क्षेत्र में ही नहीं, जहाँ तक मेरी जानकारी है पूरे देश में गजब का माहौल है, मोदी मोदी हो रहा है, जय श्री राम है।
ओके अ, सर, आपका काम बहुत सारा रहा है क्योंकि मोदी जी ने फिर से आपको ही चूज किया है उन्नाव से, तो ऐसा क्या जादू किया है आपने?
<clears throat> जादू मैंने नहीं किया है, जादू भारत के भाग्य विधाता यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, इस महामंत्र के साथ मोदी जी ने सारे देश में बिना किसी भेदभाव के पूरी पारदर्शिता के साथ जो विकास का कार्य किया, और उतना विकास का कार्य किया है कि पिछले पैंसठ वर्षों में जो विकास का कार्य नहीं हुआ था, इन दस वर्षों में मोदी जी ने ऐतिहासिक रूप से, गुणात्मक रूप से कार्य किया है। तो जनता कहने लगी है कि तो मोदी की गारंटी है, जनता कहने लगी है मोदी है तो मुमकिन है। कोई काम हो तो जनता के मुंह से सहसा निकलता है कि मोदी है तो मुमकिन है। और मोदी जी ने कुछ कह दिया तो लगा कि ये तो ब्रह्म वाक्य हो गया, अगर मोदी जी ने कह दिया तो वह सत्य है, ये तो कोई टाल नहीं सकता।
Correct.
तो ये मोदी जी का विकास का मंत्र है और भाईचारे का मंत्र है, सौहार्द का मंत्र है।
Correct.
इन दस सालों में कहीं भी दंगे के नाम पर किसी भी हिंदू मुसलमान के खून की एक बूंद भी जमीन पर नहीं गिरी। और मोदी जी जब बोलते हैं तो पहले बोलते थे मेरे भाई और बहनों, अब बोलते हैं मेरे परिवारी जनों। और G twenty हुआ था, उसमें स्लोगन दिया था वसुधैव कुटुंबकम।
Correct.
तो हम उस परंपरा को मानने वाले हैं।
Correct.
अयम निजः परोवेति गणना लघु चेतसाम उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम। तो वसुधैव कुटुंबकम की जो भावना है, इसको लेके मोदी जी ने पूरे 140 करोड़ को अपने परिवार में समाहित कर लिया है। मुझे लगता है इसी का जादू है कि सब लोग मोदी जी के मुरीद हो गए।
अमेजिंग सर, मोदी जी के बारे में बहुत सारे लोग कहते थे, स्पेशली ओवैसी जी बोलते थे, ओवैसी जी बोलते थे हमेशा कि मुसलमान को कब टिकट दोगे, अब तो मलप्पुरम में टिकट भी दे दिया मुसलमान को, इस बारे में क्या कहोगे?
मामला केवल टिकट देने तक सीमित नहीं है,
करेक्ट।
सबको न्याय।
हम्म हम्म
जब से देश आजाद हुआ, लगभग पैंसठ वर्ष तक कांग्रेस का शासन रहा, तो मुसलमान के लिए न्याय के लिए स्थान वहां नहीं था, उसको भयभीत करती रही कांग्रेस।
हम्म हम्म
और बीजेपी आ जाएगी तो मुसलमान को खा जाएगी, इसलिए बीजेपी को रोको, बीजेपी को रोको, बीजेपी को रोको।
हम्म
इस प्रकार का भय का वातावरण बना करके मुसलमान को बहकाया गया।
हम्म
उसके दरवाजे से टाट पट्टी नहीं हटाई गई, उसे शौचालय नहीं दिया गया, उसे आवास नहीं दिया गया, उसे रोजगार नहीं दिया गया, उसे और जितनी सुविधाएं हो सकती हैं, चाहे सिलेंडर की हैं, चाहे और सुविधाएं, आयुष्मान कार्ड, वो नहीं दिया गया।
करेक्ट। हम्म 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 हम्म
पर मोदी जी ने प्रधानमंत्री बनने के बाद एक आंख से, उसी आंख से हिंदू को देखा, उसी से मुसलमान से देखा, मुसलमान को देखा, और ये ध्यान रखा कि किसी के साथ कहीं कोई अन्याय न हो जाए।
हम्म हम्म
यही कारण है कि हिंदू तो मोदी जी के साथ खड़ा है, मुसलमान भी खड़ा है, और मोदी जी हर काम ऐसे करते हैं एकदम चमत्कारिक तरीके से।
करेक्ट।
जैसे लगता था हमारे उत्तर प्रदेश में यादव
हम्म
सपा के साथ है, लेकिन जैसे ही मोदी जी ने मध्य प्रदेश में एक यादव को मुख्यमंत्री बनाया तो एकदम सारे देश में भूचाल जैसा आ गया।
हम्म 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 करेक्ट।
अब हमारे ब्लॉक प्रमुख बैठे हैं, ये ये यादव हैं, हमारी सेवा में बैठे, कभी समाजवादी पार्टी के थे, आज हमारे भक्त हैं, हमारी सेवा में बैठे।
ओके।
तो ये ये पूरा का पूरा वातावरण बदला हुआ है, मोदी जी के कारण बदला हुआ है। तो मोदी जी ने अगर ये कह दिया अब की बार 400 पार, तो ये ब्रह्म वाक्य हो गया, अब की बार 400 बार।
हम्म
जहां आप बैठे हैं
हम्म
मैं जब 2014 में यहाँ चुनाव लड़ने आया था तो सवा तीन लाख वोटों के अंतर से जीता था।
ओके।
बड़े धुरंधर लोग मेरे सामने थे।
हम्म हम्म।
2019 में दोबारा चुनाव लड़ा तो मैं चार लाख एक हजार के अंतर से जीता।
करेक्ट।
उत्तर प्रदेश में चौथा मेरी पोजीशन, पोजीशन थी और अब 24 में चुनाव लड़ूंगा तो मैं चाहता हूं कि मेरी पोजीशन दूसरी आ जाए, तीसरी आ जाए।
हम्म हम्म। ओके।
तो अब ये यहाँ की जनता को भी निर्भर है, जनता का बहुत लाड़ है, बहुत प्यार है। यहाँ की जनता बहुत समझदार है।
करेक्ट।
ये कमल की, कमंडल की और तलवार की धरती है।
हम्म हम्म।
बहुत वीर यहाँ पैदा हुए, बड़े संत यहाँ पैदा हुए, बड़े बड़े कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जैसे लोग यहाँ पैदा हुए।
हम्म हम्म। करेक्ट। हम्म हम्म।
महर्षि वाल्मीकि ने वाल्मीकि रामायण यहाँ लिखी। जब सीता जी का वनवास हुआ, सीता जी यहीं आके रुकी, लव कुश यहीं पैदा हुए।
हाँ। ओके।
और राजसूय राम जी ने किया <clears throat> तो जो घोड़ा छोड़ा गया था वो घोड़ा यहीं बांधा गया था, यहीं राम की सेना से लव कुश का युद्ध हुआ था।
हम्म। ओह।
तो ये बहुत पवित्र भूमि है।
ओके।
मैं सौभाग्यशाली हूं कि उन्नाव से मुझे तीसरी बार सांसद बनने का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है।
हम्म हम्म। ओके सर, यहाँ पे इंडस्ट्रीज भी बहुत सारी हैं, तो उनके लिए आपका योगदान क्या कुछ रहा है?
जो इंडस्ट्री है वो पर्याप्त नहीं है और इंडस्ट्री के नाम पर यहाँ बूचड़खाने, टेनरियाँ हैं जिन्हें कम से कम मैं पसंद नहीं करता और उन्नाव के लिए अभिशाप है।
हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म।
मेरा प्रयास चलेगा तो उनको हटा के अच्छे उद्योग ला करके यहाँ की जनता का भला किया जाएगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। ओके, आपको क्या लगता है सर, इस बार का चुनावी मुद्दा क्या रहेगा?
देखिए, कुछ लोग जो इंडिया गठबंधन वाले हैं या विभिन्न पार्टी वाले हैं, जब चुनाव आता है तब वो मुद्दे लेके आते हैं, तब वायदे करते हैं और चुनाव निकल जाता है तो वायदे भूल जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। करेक्ट। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
एक देहाती कहावत है, आप समझेंगे कि नहीं समझेंगे, कि जब अटकती है घिन्नी तो लोग बोल देते हैं सिन्नी, और निकल जाती है घिन्नी तो भूल जाते हैं सिन्नी।
ओके। हम्म।
तो लोग चुनाव आता है तो वायदा करते हैं, पर भारतीय जनता पार्टी वायदों में विश्वास नहीं रखती है।
ओके। हम्म हम्म।
ये तो रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई।
हम्म हम्म।
जो कह दिया वो किया जाता है।
हम्म।
तो भारतीय जनता पार्टी हर समय चुनाव के मूड में रहती है। इस दृष्टि से सरकार जनता के दरवाजे तक, अभी हम लोगों ने 45 दिनों तक मोदी की गारंटी वाला रथ हर ग्राम पंचायत तक पहुंचाने का काम किया था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म
लोगों की समस्याओं को सुना था, उनको आयुष्मान कार्ड बांटे थे, सिलेंडर बांटे थे, सारी सरकार दरवाजे पर थी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये हम लोग जो काम करते हैं वो चुनाव को दृष्टिगत नहीं करते हैं।
हम्म हम्म। ओके।
हमारे लिए पहले राष्ट्र है, राष्ट्र की जनता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
चुनाव तो होते रहते हैं, पर चुनाव हमारा जीवन नहीं है, राजनीति जीवन नहीं है, पर राष्ट्र हमारा जीवन है।
हम्म हम्म।
यही मोदी जी का महामंत्र है, इसी के आधार पर हम लोग काम कर रहे हैं।
हम्म। ओके, अम, इस वक्त ये लम्हा, अ, मुझे लगता है कि इस विचार को कहना चाहिए, क्योंकि राम मंदिर के आंदोलन में आपका भी बहुत, अ, योगदान रहा है। कैसे याद करेंगे वो लम्हे को आप?
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा मुद्दा छेड़ा। मैं ने तो साढ़े आठ वर्ष की उम्र में संन्यास लिया था और 88 में मैं एक अखाड़े का आचार्य महामंडलेश्वर बन गया था।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
राजनीति के बारे में स्वप्न में भी नहीं सोच सकता था,
ಓ
परंतु इसी उत्तर प्रदेश के सिंहासन पर बैठे हुए एक बड़े नेता ने, शासक ने कहा अयोध्या में परिंदा पर नहीं मार सकता, तो फिर मेरी आत्मा ने मुझे दुत्कारा कि नहीं, इस चैलेंज को स्वीकार करना चाहिए।
ಹ್ಮ್ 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 ಓಕೆ
तो मैं राम कार सेवा के मैदान में कूद पड़ा, बैरिया तोड़ा अयोध्या में जाकर के।
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್
अयोध्या में जितनी भी घटनाएं घटी मेरी आंखों के सामने घटी।
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್
गोली चली मेरी आंखों के सामने चली, कोठारी बंधुओं की हत्या हुई मेरे सामने हुई, लाश को उठा करके चार धाम मंदिर में लेके आया, सरयू से लाशें मैंने निकाली। वो सारी स्थिति को मैंने देखा।
ಓಕೆ
फिर उस जीर्ण शीर्ण ढांचे को टूटते भी मैंने देखा कल्याण सिंह के जमाने में। और उसके बाद मैं सौभाग्यशाली हूं, तब से मैं राजनीति में हूं और भव्य दिव्य मंदिर बनते भी मैंने देखा।
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್
तो मैं तो भूत भविष्य वर्तमान तीनों काल का साक्षी हूं, तीनों काल में रहा हूं।
ಹ್ಮ್ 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 ಹ್ಮ್
तो जो प्रभु श्री राम के मंदिर की चर्चा आपने की, एक कालखंड ऐसा आया था हिंदुस्तान में जय श्री राम कहने वालों को सांप्रदायिक कह दिया जाता था।
ಹ್ಮ್ ಕರೆಕ್ಟ್.
अगर हम भी लोकसभा में शपथ लेने के बाद जय श्री राम कह दिया तो लोग ऑब्जेक्शन करते थे, बोले हाँ ये जय श्री राम आप नहीं कहेंगे, ये जय श्री राम कहने की जगह नहीं है, वो मंदिर में कहिए जा करके।
ಹ್ಮ್ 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 ಹ್ಮ್
लेकिन मैं अभिभूत हूं, मेरे पास शब्द नहीं है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी ने शिलान्यास भी किया और प्राण प्रतिष्ठा अपने हाथों से की और नियम संयम के साथ की।
ಹ್ಮ್ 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 ಓಕೆ
और उससे भी बड़ी बात, जब मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो गई, उद्घाटन हो गया, तो उसी लोकसभा में जिसमें जय श्री राम कहने पर प्रतिबंध लगता था, उसमें प्रभु श्री राम के मंदिर को लेकर के धन्यवाद प्रस्ताव, और धन्यवाद प्रस्ताव में विरोध करने वाले भी राम गुण गा रहे थे, हमारी पार्टी के लोग गुण गा ही रहे थे।
ಹ್ಮ್ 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 ಓಕೆ
तो राम की कृपा, जब हम कहीं नहीं थे, एक दो एमपी थे, तब भी कहते थे सौगंध राम की खाते मंदिर वहीं बनाएंगे।
ಹ್ಮ್ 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 ಹ್ಮ್
आप लोग पत्रकार कहते थे साक्षी महाराज तारीख नहीं बताएंगे, तो हमने तो तारीख भी बता दी, मंदिर का निर्माण भी हो गया।
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್ ಓಕೆ ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್ ಕರೆಕ್ಟ್.
फिर हमने सबको निमंत्रण भेजा। तो जो इंडिया गठबंधन वाले थे, चाहे वो राहुल थे, चाहे अब लालू के लोग थे, चाहे हमारे अखिलेश थे या दूसरे तीसरे, अब वो क्या कहते थे मालूम है?
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್
मंदिर तो जाएंगे पर तारीख नहीं बताएंगे। बोले मंदिर तो जाएंगे पर तारीख नहीं बताएंगे।
ಹ್ಮ್ ಓಕೆ
तो इस, लेकिन हमने कभी मंदिर को नहीं छोड़ा।
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್
हम तब भी नहीं छोड़ा जब एक दो एमपी थे, हमने तब भी नहीं छोड़ा जब 303 एमपी थे।
ಕರೆಕ್ಟ್. ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್
हम प्रभु श्री राम को नहीं छोड़ते।
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್
प्रभु, प्रभु इस राष्ट्र की आत्मा है।
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್
मुझे तो लगता है 1947 में देश जब आजाद हुआ तो केवल मूर्ति खड़ी की गई थी, लेकिन 22 जनवरी 2024 को उसमें प्राण प्रतिष्ठा हो गई, मेरे प्रभु श्री राम आके बैठ गए।
ಓಕೆ. ಹ್ಮ್ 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 ಹ್ಮ್
तो ये राम राष्ट्र की आत्मा है और प्रभु श्री राम आके बैठ गए तो उनका भी चमत्कार 2024 के चुनाव में देखने को मिलेगा, इसे नकारा नहीं जा सकता।
हम्म हम्म अमेजिंग। सर, बहुत सारे ख्वाब होंगे आपके भी कॉन्स्टिट्यूएंसी को कुछ करने के लिए, और भी क्या कुछ बचा है करने के लिए?
मैं एक धर्माचार्य हूँ
हम्म
और राजनीति में काफ़ी सीनियर हूँ।
हम्म
मुझ जैसे सीनियर कम लोग हैं पार्लियामेंट में और ये कपड़े मेरे भगवा हैं, तो चाहे प्रदेश के नेता हों या केंद्र के हों, मैं जो आग्रह करता हूँ वो सहर्ष स्वीकार करके सम्मान करते हैं, मेरे क्षेत्र को दे देते हैं।
करेक्ट। हम्म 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 हम्म
तो क्षेत्र की समस्याओं को क्षेत्र से पूछ करके,
हम्म
जैसे हमारे मन में है कि अच्छी सी एक यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, अच्छा सा यहाँ एक उद्योग लगना चाहिए, लोगों को रोजगार मिले।
करेक्ट। हम्म
एक हमारे यहाँ समस्या है शुक्लागंज में पुराना पुल था वो बंद हो गया है, तो आवागमन की थोड़ी परेशानी है, तो प्राथमिकता से उसको लेना।
हम्म ओ हम्म हम्म
और जनता आती है, समस्याएं सुनी जाती हैं, उस जन समस्या के आधार पर
हम्म
प्राथमिकता से काम किए जाते हैं।
ओके, इस बार कितना लीड मिलेगा सर आपको?
जिस प्रकार से मोदी जी ने इस देश में विकास किया है, मैं सौभाग्यशाली हूँ कि प्रधानमंत्री सड़क योजना में सारे हिंदुस्तान मेरा उन्नाव नंबर एक पर है।
हम्म हम्म हम्म
और पहले मैं 19 में चार लाख एक हज़ार के अंतर से जीता था, तो यहाँ हमारे प्रभारी जी ने, हमारे जिलाध्यक्ष ने नारा लिया लगाया है, अब की बार पाँच लाख पार।
करेक्ट। ओहो।
मोदी नारा लगाया है कि अब की बार चार सौ पार, तो हमारे क्षेत्र में नारा लगाए हमारे लिए अब की बार पाँच लाख पार।
हम्म हम्म
पर मुझे लगता है पाँच लाख तो जनता ने नारा लगाया है, मेरा इरादा रहेगा कि इसे छः लाख तक पहुंचाने का काम करूं, छः लाख के अंतर से जीतने के इरादे मेरे।
हम्म ओके, वेल, चार सौ पार तो जरूर होगा, there is no doubt at all, क्योंकि हम भी पत्रकार खुल के बोल रहे हैं आजकल।
Thank you. तो चार सौ पार होगा तो यहाँ भी छह लाख पार होगा, यहाँ भी छह लाख पार होगा। जिस तरह से मोदी जी का केरला में, आंध्रा में, बंगाल में, झारखंड में उधर जो स्वागत सम्मान हो रहा है, वो लगता है कि निश्चित रूप से चार सौ पार होगा।
हम्म ओके सर, बहुत सारे लोग ट्रोल करते हैं कि साक्षी महाराज जी ने लास्ट टाइम ये कहा था कि अगर मुझे वोट नहीं डालोगे तो कर्मा रिटर्न हो जाएगा, क्या इस कैसे डिफेंड करोगे आप?
नहीं नहीं, नहीं, मैंने ऐसे नहीं कहा था।
हम्म
कुछ यहाँ के मीडिया वाले, अब मैं तो नहीं कहूँगा कि कम सोच वाले हैं, कुछ लोग राजनीति में प्रायोजित तरीके से न्यूज़ों को चलाया करते हैं।
हम्म ओके, करेक्ट।
आप दूर से आए तो आप जैसा ले रहे हैं ठीक ठीक दिखाएंगे।
हम्म हम्म
मैंने केवल इतना कहा था कि मतदान करना आवश्यक है और इसको निर्वाचन आयोग भी कहता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म।
और मैंने कहा कि अतिथि जो होता है जब किसी गृहस्थी के दरवाजे पर आता है तो कुछ लेके जाता है, तो आप वोट दे दीजिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म।
आप वोट नहीं देंगे तो मैं साधु महात्मा हूं, कुछ तो लेके जाऊंगा आपका, तो आपके पुण्य लेके चला जाऊंगा, पाप तो लेके जा नहीं सकता मैं, पाप तो ग्रहण कर नहीं सकता।
करेक्ट। हम्म हम्म।
तो वो इतना ही मैंने कहा था, उसमें मैंने किसी को शराब देने का काम नहीं किया था, न शराब मैं किसी को दे सकता हूँ।
करेक्ट।
हम लोग तो उस संस्कृति के लोग हैं, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
हिंदू धर्म एक ऐसा धर्म है जो विश्व के कल्याण की बात करता है, केवल अपने कल्याण की बात नहीं करता।
हम्म हम्म। करेक्ट।
हम अकेले हैं, विश्व का कल्याण हो, प्राणियों में सद्भावना हो।
सर्वे जनो सुखिनो भवन्तु।
स-, हाँ, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। तो ऐसी संस्कृति तो ढूंढने से कहीं मिलेगी नहीं, और मैं उसी संस्कृति का धर्माचार्य हूँ, तो गलत बात कह भी नहीं सकता, सोच भी नहीं सकता।
हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म हम्म। ओके सर, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि, अ, जब चाय वाला आया तो इतना बदलाव हो गया, अगर गाय वाला आया तो क्या बदलाव होगा, ऐसा कह रहे थे लोग। आप कैसे डिफेंड करोगे इसको?
ये ठीक है, चाय वाला आया उसने तो पूरा का वो परिवर्तन कर दिया, विश्व को हिला के रख दिया। अब गाय वाला आएगा तब देखा जाएगा, अभी क्या कह भविष्यवाणी की जा सकती है।
ओके, वेल फाइनली क्या कहना चाहेंगे सर ऑडियंस को, कन्नड़ा ऑडियंस को?
मैं ये कहना चाहूँगा कि आपके वहाँ के लोग बहुत पढ़े लिखे विद्वान हैं। मैं कमेटियों में उधर जाता रहता हूँ,
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो मैं इतना भर कहना चाहूँगा कि राष्ट्र सरोवर है, सर्वोपरि है।
हम्म, हम्म।
सारे विश्व के लोग देशों की स्थिति को देखें और अपने भारत की स्थिति को देखें।
हम्म। करेक्ट।
कोरोना का जब काल आया तो बड़े-बड़े विकसितशील विकासशील देश उठ के खड़े नहीं हो पाए।
हम्म, हम्म।
हमने दो-दो वैक्सीन बना दी।
करेक्ट।
मोदी जी ने अपने देश को, अपने देश की जनता को तो बचाया ही, और विदेशों को दुनिया का दुनिया वै-, वैक्सीन भेज दिया।
हम्म, हम्म। करेक्ट।
और आज भारत की तरफ सारा विश्व देख रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैं आ, वहां के लोगों से, सारे देश के लोगों से यही निवेदन करना चाहूंगा कि देश सर्वप्रथम है और मोदी जैसे नु-, नेता हजारों साल में कभी-कभी पैदा हुआ करते हैं।
हम्म, हम्म। करेक्ट। हम्म, हम्म।
वो रुकते भी नहीं हैं, वो थकते भी नहीं हैं, और पता नहीं कितनी निगाहें उनकी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जैसे लोग कहते हैं भगवान के बारे में हजार आंख से देख रहा है देखने वाला, तो ऐसे ही वो कितनी आंखों वाले हैं।
हम्म, हम्म। ओके।
वो एमपी को भी देख रहे हैं, वो एमएलए को भी देख रहे हैं, वो अपने मंत्री को भी देख रहे हैं, अपने कार्यकर्ता को भी देख रहे हैं, जनता को भी देख रहे हैं।
हम्म, हम्म। ओके। हम्म, हम्म।
दिन रात राष्ट्र की चिंता करने वाले मोदी जी अभिनंदनीय हैं, वंदनीय हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और मैं तो कहूंगा मेरी उम्र भी उनको लगे, लंबे समय तक राष्ट्र की सेवा करते रहे।
ओके, अ, सर, मैं ये क्वेश्चन भूल ही गया। देखो, अम, बहुत सारी मीडिया में खबर चली थी कि उन्नाव अब रेप सिटी बन चुका है, क्या महिलाएं यहाँ पे सुरक्षित हैं? ये हेडलाइंस हम लोग लगातार देखते आ रहे थे। तो क्या बदलाव हुआ है, अब कंट्रोल में है सब कुछ?
देखिए, वो राजनीतिक प्रायोजित कार्यक्रम था जिसके द्वारा उन्नाव को बदनाम करने का काम किया गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म करेक्ट।
मैं संत हूँ तो जो जितनी तरह से मीडिया में चलाया गया था और वो मीडिया ट्रायल ही था, सच्चाई कुछ और थी, तो उस संदर्भ में कुछ कहूँ अच्छा नहीं लगता है, लेकिन जिस दिन की घटना बताई जा रही है मुझे जानकारी है, जिसके ऊपर आरोप है वो उस दिन डिस्ट्रिक्ट में भी नहीं थे, वो निराधार आरोप थे पूरी तरह से।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। ओके।
और उससे मेरे जनपद की जो इमेज खराब हुई उससे मुझे भी धक्का लगा, मुझे भी कष्ट हुआ, परंतु ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ये विद्वानों की धरती है, ये पंडित चंद्रशेखर आजाद की धरती है, ये राजा राम भगत सिंह की धरती है, ये पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की धरती है।
करेक्ट।
आपको मैं याद दिला देता हूँ, जब भारत का संविधान की रचना हुई तो संविधान सभा में उन्नाव के दो लोग थे।
हम्म हम्म। ओके।
उन्नाव, उन्नाव से दो विद्वान, उन्नाव से इतनी ये महत्वपूर्ण धरती है।
हम्म। हम्म हम्म।
सातन पास ही यहाँ के अंग्रेजों के खिलाफ सबसे पहले अगर झंडा किसी ने उठाया तो यहीं चंद्रिका खेड़ा, उसके अमर शहीद गुलाब सिंह लोधी, उन्हें भारत माता की जय, हिंदुस्तान जिंदाबाद, उन्होंने नारा लगाया।
हम्म। ओके। हम्म हम्म।
ऐसी पवित्र भूमि है, पर कुछ लोगों की कुत्सित मानसिकता, मानसिकता ने अपने स्वार्थ को लेकर के बदनाम करने का काम किया और उसमें काफी हद तक वो सफल हुए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं इस प्रकार के कृत्य की निंदा करता हूं। अपने हिंदुस्तान, आज भी आप देख रहे हैं कुछ लोग हिंदुस्तान की बातें जाके चीन में करते हैं, वो पाकिस्तान में करते हैं।
हम्म हम्म। करेक्ट।
हिंदुस्तान का कांग्रेस का एक बड़ा नेता पाकिस्तान में जाके कहता है कि मोदी को हटाओ,
हम्म हम्म।
यहाँ की बुराई करते हैं। तो अब कुछ लोग बेशर्म हैं, बेहया हैं, वो अपने जनपद को, अपने प्रदेश को, अपने देश को बदनाम करने का प्रयास करते रहते हैं।
हम्म हम्म।
उसी का घटनाक्रम यहाँ हुआ।
ओके, फाइनली सर एक छोटा सा रैपिड फायर, मैं थोड़े लोग का नाम लेता हूं, उनके बारे में एक लाइन में बता दीजिए। योगी आदित्यनाथ,
लोह पुरुष हैं, राम भक्त हैं।
नरेंद्र मोदी जी,
नरेंद्र मोदी अद्वितीय है, अद्वितीय, उनके लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है। युग पुरुष हैं,
राहुल गांधी,
भ्रमित व्यक्ति है,
असदुद्दीन ओवैसी।
पागल व्यक्ति है।
Okay, well Sakshi Maharaj.
Sakshi Maharaj संत हैं।
<laughs> Amazing, thank you so much sir, बहुत खुशी हुई आपसे बातचीत करके। All the very best. Okay, ನೋಡಿದ್ರಲ್ಲ ವೀಕ್ಷಕರೇ, ಇದಿಷ್ಟು ಸಾಕ್ಷಿ ಮಹಾರಾಜ್ ಅವರ ಮಾತುಗಳು. ಅದೇನೇ ಇದ್ರೂ ಕೂಡ ಉನ್ನಾವಿಗೆ ನಾವು ಬಂದಿದ್ವಿ, ಕವರೇಜ್ ಅನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೀವಿ. ಸೂಪರ್ ಎಕ್ಸ್ಕ್ಲೂಸಿವ್ ಚಿಟ್ ಚಾಟ್ ಅನ್ನ ಇವತ್ತು ಸಾಕ್ಷಿ ಮಹಾರಾಜ್ ಅವರು Hello Hindu ಚಾನೆಲ್ಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಆ, ಒಂದು ಸ್ಪಷ್ಟವಾದಂತಹ ಸಂದೇಶವನ್ನ ಕೊಟ್ಟರು. ಉನ್ನಾವಿನ ಹೆಸರನ್ನ ಹಾಳು ಮಾಡುವಂತಹ ಪ್ರಯತ್ನ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಅತ್ಯಾಚಾರ ಪ್ರಕರಣಗಳ ಒಂದು ಪ್ರೊಜೆಕ್ಟ್ ಮಾಡುವಂತಹ ರೀತಿ ಏನಿತ್ತು ಅದೊಂದು ಮೀಡಿಯಾ ಟ್ರಯಲ್ ಅನ್ನುವಂಥದ್ದನ್ನ ತುಂಬಾ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಸೊ ನೋಡ್ತಾ ಇರಿ Hello Hindu, signing off, camera person Pavan ಜೊತೆ ಉನ್ನಾವ್ನಿಂದ. ನಮಸ್ಕಾರ.
के हूँ मैं जो आग्रह करता हूँ वो सहर्ष स्वीकार करके सम्मान करते हैं, मेरे क्षेत्र को दे देते हैं।
ಹ್ಮ್. ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್.
तो क्षेत्र की समस्याओं को क्षेत्र से पूछ करके
ಹ್ಮ್ ಹ್ಮ್.
जैसे हमारे मन में है कि अच्छी सी एक यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, अच्छा सा यहाँ एक उद्योग लगना चाहिए, लोगों को रोजगार मिले।
करेक्ट। हम्म, हम्म।
एक हमारे यहाँ समस्या है शुक्लागंज में पुराना पुल था वो बंद हो गया है, तो आवागमन की थोड़ी परेशानी है, तो प्राथमिकता से उसको लेना।
हम्म। ओ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और जनता आती है, समस्याएं सुनी जाती हैं, उस जन समस्या के आधार पर
हम्म, हम्म।
प्राथमिकता से काम किए जाते हैं।
ओके, अ, इस बार कितना लीड मिलेगा सर आपको?
जिस प्रकार से मोदी जी ने इस देश में विकास किया है, मैं सौभाग्यशाली हूँ कि प्रधानमंत्री सड़क योजना में सारे हिंदुस्तान मेरा उन्नाव नंबर एक पर है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
और पहले मैं उन्नीस में चार लाख एक हज़ार के अंतर से जीता था, तो यहाँ हमारे प्रभारी जी ने, हमारे जिलाध्यक्ष ने नारा लिया लगाया है, अब की बार पाँच लाख पार।
करेक्ट। ओहो।
मोदी नारा लगाया है कि अब की बार चार सौ पार, तो हमारे क्षेत्र में नारा लगाए हमारे लिए अब की बार पाँच लाख पार।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
पर मुझे लगता है पाँच लाख तो जनता ने नारा लगाया है, मेरा इरादा रहेगा कि इसे छः लाख तक पहुंचाने का काम करूं, छः लाख के अंतर से जीतने के इरादे मेरे।
हम्म, हम्म। ओके, वेल, um, चार सौ पार तो जरूर होगा, there is no doubt at all, क्योंकि हम भी पत्रकार खुल के बोल रहे हैं आजकल।
Thank you. तो चार सौ पार होगा तो यहाँ भी छह लाख पार होगा, यहाँ भी छह लाख पार होगा। जिस तरह से मोदी जी का केरला में, आंध्रा में, बंगाल में, झारखंड में उधर जो स्वागत सम्मान हो रहा है, वो लगता है कि निश्चित रूप से चार सौ पार होगा।
हम्म, हम्म। ओके सर, बहुत सारे लोग ट्रोल करते हैं कि साक्षी महाराज जी ने लास्ट टाइम ये कहा था कि अगर मुझे वोट नहीं डालोगे तो कर्मा रिटर्न हो जाएगा, क्या इस कैसे डिफेंड करोगे आप?
नहीं, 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 मैंने ऐसे नहीं कहा था।
हम्म, हम्म।
कुछ यहाँ के मीडिया वाले, अब मैं तो नहीं कहूँगा कि कम सोच वाले हैं, कुछ लोग राजनीति में प्रायोजित तरीके से न्यूज़ों को चलाया करते हैं।
हम्म, हम्म। ओके, करेक्ट।
आप दूर से आए तो आप जैसा ले रहे हैं ठीक ठीक दिखाएंगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मैंने केवल इतना कहा था कि मतदान करना आवश्यक है और इसको निर्वाचन आयोग भी कहता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ओके। हम्म, हम्म।
और मैंने कहा कि अतिथि जो होता है जब किसी गृहस्थी के दरवाजे पर आता है तो कुछ लेके जाता है, तो आप वोट दे दीजिए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ओके। हम्म, हम्म।
आप वोट नहीं देंगे तो मैं साधु महात्मा हूं, कुछ तो लेके जाऊंगा आपका, तो आपके पुण्य लेके चला जाऊंगा, पाप तो लेके जा नहीं सकता मैं, पाप तो ग्रहण कर नहीं सकता।
करेक्ट। हम्म, हम्म।
तो वो इतना ही मैंने कहा था, उसमें मैंने किसी को शराब देने का काम नहीं किया था, न शराब मैं किसी को दे सकता हूँ।
करेक्ट।
हम लोग तो उस संस्कृति के लोग हैं, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
हिंदू धर्म एक ऐसा धर्म है जो विश्व के कल्याण की बात करता है, केवल अपने कल्याण की बात नहीं करता।
हम्म, हम्म। करेक्ट।
हम अकेले हैं, विश्व का कल्याण हो, प्राणियों में सद्भावना हो, हाँ, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्।
सर्वे जनो सुखिनः।
तो ऐसी संस्कृति तो ढूंढने से कहीं मिलेगी नहीं।
ओके।
और मैं उसी संस्कृति का धर्माचार्य हूँ, तो गलत बात कह भी नहीं सकता, सोच भी नहीं सकता।
ओके सर, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि जब चाय वाला आया तो इतना बदलाव हो गया, अगर गाय वाला आया तो क्या बदलाव होगा, ऐसा कह रहे थे लोग। आप कैसे डिफेंड करोगे इसको?
ये ठीक है, चाय वाला आया उसने तो पूरा का वो परिवर्तन कर दिया, विश्व को हिला के रख दिया। अब गाय वाला आएगा तब देखा जाएगा, अभी क्या कह भविष्यवाणी की जा सकती है।
ओके, वेल फाइनली क्या कहना चाहेंगे सर ऑडियंस को, कन्नड़ा ऑडियंस को?
मैं ये कहना चाहूँगा कि आपके वहाँ के लोग बहुत पढ़े लिखे विद्वान हैं। मैं कमेटियों में उधर जाता रहता हूँ, तो मैं इतना भर कहना चाहूँगा कि राष्ट्र सरोवर है, सर्वोपरि है। सारे विश्व के लोग देशों की स्थिति को देखें और अपने भारत की स्थिति को देखें। कोरोना का जब काल आया तो बड़े बड़े विकसितशील विकासशील देश उठ के खड़े नहीं हो पाए। हमने दो दो वैक्सीन बना दी। मोदी जी ने अपने देश को, अपने देश की जनता को तो बचाया ही, और विदेशों को दुनिया का दुनिया वैक्सीन भेज दिया। और आज भारत की तरफ सारा विश्व देख रहा है। तो मैं वहां के लोगों से, सारे देश के लोगों से यही निवेदन करना चाहूंगा कि देश सर्वप्रथम है और मोदी जैसे नेता हजारों साल में कभी कभी पैदा हुआ करते हैं। वो रुकते भी नहीं हैं, वो थकते भी नहीं हैं, और पता नहीं कितनी निगाहें उनकी। जैसे लोग कहते हैं भगवान के बारे में हजार आंख से देख रहा है देखने वाला, तो ऐसे ही वो कितनी आंखों वाले हैं। वो एमपी को भी देख रहे हैं, वो एमएलए को भी देख रहे हैं, वो अपने मंत्री को भी देख रहे हैं, अपने कार्यकर्ता को भी देख रहे हैं, जनता को भी देख रहे हैं। दिन रात राष्ट्र की चिंता करने वाले मोदी जी अभिनंदनीय हैं, वंदनीय हैं। और मैं तो कहूंगा मेरी उम्र भी उनको लगे, लंबे समय तक राष्ट्र की सेवा करते रहे।
ओके सर, मैं ये क्वेश्चन भूल ही गया। देखो, अम, बहुत सारी मीडिया में खबर चली थी कि उन्नाव अब रेप सिटी बन चुका है, क्या महिलाएं यहाँ पे सुरक्षित हैं? ये हेडलाइंस हम लोग लगातार देखते आ रहे थे। तो क्या बदलाव हुआ है, अब कंट्रोल में है सब कुछ?
देखिए, वो राजनीतिक प्रायोजित कार्यक्रम था जिसके द्वारा उन्नाव को बदनाम करने का काम किया गया। मैं संत हूँ, तो जो जितनी तरह से मीडिया में चलाया गया था और वो मीडिया ट्रायल ही था, सच्चाई कुछ और थी।
ओके।
तो उस संदर्भ में कुछ कहूँ अच्छा नहीं लगता है, लेकिन जिस दिन की घटना बताई जा रही है मुझे जानकारी है, जिसके ऊपर आरोप है वो उस दिन डिस्ट्रिक्ट में भी नहीं थे, वो निराधार आरोप थे पूरी तरह से। और उससे मेरे जनपद की जो इमेज खराब हुई उससे मुझे भी धक्का लगा, मुझे भी कष्ट हुआ। परंतु ऐसा कुछ नहीं है, ये विद्वानों की धरती है।
ये पंडित चंद्रशेखर आज़ाद की धरती है, ये राजा राम भगत सिंह की धरती है, ये पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की धरती है। आपको मैं याद दिला देता हूँ, जब भारत का संविधान की रचना हुई तो संविधान सभा में उन्नाव के दो लोग थे।
ओके।
उन्नाव उन्नाव से दो विद्वान, उन्नाव से इतनी ये महत्वपूर्ण धरती है। सातन पास ही यहाँ के अंग्रेजों के खिलाफ सबसे पहले अगर झंडा किसी ने उठाया तो यहीं चंद्र का खेड़ा, उसके अमर शहीद गुलाब सिंह लोधी, उन्हें भारत माता की जय, हिंदुस्तान जिंदाबाद उन्होंने नारा लगाया।
ओके।
ऐसी पवित्र भूमि है, पर कुछ लोगों की कुत्सित मानसिकता ने अपने स्वार्थ को लेकर के बदनाम करने का काम किया और उसमें काफी हद तक वो सफल हुए। तो मैं इस प्रकार के कृत्य की निंदा करता हूं। अपने हिंदुस्तान, आज भी आप देख रहे हैं कुछ लोग हिंदुस्तान की बातें जाके चीन में करते हैं, वो पाकिस्तान में करते हैं।
करेक्ट।
हिंदुस्तान का कांग्रेस का एक बड़ा नेता पाकिस्तान में जाके कहता है कि मोदी को हटाओ, यहाँ की बुराई करते हैं। तो अब कुछ लोग बेशर्म हैं, बेहया हैं, वो अपने जनपद को, अपने प्रदेश को, अपने देश को बदनाम करने का प्रयास करते रहते हैं। उसी का घटनाक्रम यहाँ हुआ।
ओके, फाइनली सर एक छोटा सा रैपिड फायर, मैं थोड़े लोग का नाम लेता हूं, उनके बारे में एक लाइन में बता दीजिए। योगी आदित्यनाथ,
लोह पुरुष हैं, राम भक्त हैं।
नरेंद्र मोदी जी,
नरेंद्र मोदी अद्वितीय है, अद्वितीय, उनके लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है, युग पुरुष हैं।
राहुल गांधी,
भ्रमित व्यक्ति है,
असदुद्दीन ओवैसी,
पागल व्यक्ति है।
okay, well Sakshi Maharaj,
Sakshi Maharaj संत हैं।
<laughs> Amazing, thank you so much sir, बहुत खुशी हुई आपसे बातचीत करके। All the very best. Okay, ನೋಡಿದ್ರಲ್ಲ ವೀಕ್ಷಕರೇ, ಇದಿಷ್ಟು ಸಾಕ್ಷಿ ಮಹಾರಾಜ್ ಅವರ ಮಾತುಗಳು. ಅದೇನೇ ಇದ್ರೂ ಕೂಡ ಉನ್ನಾವಿಗೆ ನಾವು ಬಂದಿದ್ವಿ, ಕವರೇಜ್ ಅನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೀವಿ. ಸೂಪರ್ ಎಕ್ಸ್ಕ್ಲೂಸಿವ್ ಚಿಟ್ ಚಾಟ್ ಅನ್ನ ಇವತ್ತು ಸಾಕ್ಷಿ ಮಹಾರಾಜ್ ಅವರು Hello Hindu ಚಾನೆಲ್ಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಆ, ಒಂದು ಸ್ಪಷ್ಟವಾದಂತಹ ಸಂದೇಶವನ್ನ ಕೊಟ್ಟರು. ಉನ್ನಾವಿನ ಹೆಸರನ್ನ ಹಾಳು ಮಾಡುವಂತಹ ಪ್ರಯತ್ನ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಅತ್ಯಾಚಾರ ಪ್ರಕರಣಗಳ ಒಂದು ಪ್ರೊಜೆಕ್ಟ್ ಮಾಡುವಂತಹ ರೀತಿ ಏನಿತ್ತು ಅದೊಂದು ಮೀಡಿಯಾ ಟ್ರಯಲ್ ಅನ್ನುವಂಥದ್ದನ್ನ ತುಂಬಾ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಸೊ ನೋಡ್ತಾ ಇರಿ Hello Hindu, signing off, camera person Pavan ಜೊತೆ ಉನ್ನಾವ್ನಿಂದ. ನಮಸ್ಕಾರ.
ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಪ್ರಾಯೋಜಕರು ಮೃಣಾಲ್ ಹೆಬ್ಬಾಳ್ಕರ್, ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಯುವ ಮುಖಂಡರು, ಜನಸೇವೆಯೇ ನಮ್ಮ ಗುರಿ. ಸಿದ್ದುಗೌಡ ಪಾಟೀಲ್, ಶಾಸಕರು, ಹುಮ್ನಾಬಾದ್ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರ, ವಿಕಸಿತ ಭಾರತ ನಮ್ಮ ಸಂಕಲ್ಪ. ರಫೀಕ್ ದರ್ಬಾರ್, ಜನನಾಯಕ, ಭಾರತದ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ನಮ್ಮ ಗುರಿ. ಧೀರಜ್ ಮುನಿರಾಜು, ಶಾಸಕರು, ದೊಡ್ಡಬಳ್ಳಾಪುರ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರ, ನನಸಾಗುತ್ತಿದೆ ದೊಡ್ಡಬಳ್ಳಾಪುರದ ಕನಸು. ರಘುಚಂದನ್, ಬಿಜೆಪಿ ಯುವ ಮುಖಂಡ, ನವಚಿತ್ರದುರ್ಗ ನಿರ್ಮಾಣವೇ ನಮ್ಮ ಕನಸು.
ಆರೋಗ್ಯ ಆಧಾರ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್, ಗೋಕಾಕ್, ಘಟಪ್ರಭಾ, ಮೂಡಲಗಿ. ನಿಮ್ಮ ಆರೋಗ್ಯ ನಮ್ಮ ಬಾಧ್ಯತೆ.